दोस्तों ओप्पो लॉन्च कर दिया है OPPO F17 Pro phone को इंडिया में। तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ OnePlus Nord और Oppo F17 Pro phone का बारे में। ये दोनों फ़ोन का फुल स्पेसिफिकेशन डिटेल्स कंपैरिजन करने वाला हूँ। इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर है और क्या अंतर है दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में, और इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन परचेस करना चाहिए। अगर आपको कोई कंफ्यूज हो रहा है इन दोनों फ़ोन को लेकर, इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन परचेस करना सही रहेगा, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं OPPO F17 Pro और OnePlus Nord phone का कुछ स्पेसिफिकेशन डिटेल्स क्या अंतर है दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में। तो पहले यहाँ पे डिस्प्ले से शुरू करते हैं। OnePlus Nord phone में डिस्प्ले साइज दिया गया है 6.44 इंच का full HD plus fluid AMOLED display दिया गया है। इसमें नॉच देखने को नहीं मिलता है, डुअल पंच होल दिया गया है। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 20.9 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो 91% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है। इसमें गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro phone, इसमें डिस्प्ले साइज दिया गया है 6.43 इंच का full HD plus super AMOLED display दिया गया है। इसमें भी डुअल पंच होल दिया गया है, नॉच देखने को नहीं मिलता है। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 20.9 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो ninety percent, ninety point seven percent screen to body ratio देखने को मिल जाता है। और इसमें गोरिल्ला ग्लास 3 प्लस का प्रोटेक्शन दिया गया है। तो यहाँ पे दोनों फ़ोन का डिस्प्ले में ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, थोड़ा सा बेहतर रहेगा OnePlus Nord phone का डिस्प्ले है। इसमें डिस्प्ले साइज भी थोड़ा सा बड़ा है और इसमें गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल जाता है। और ये दोनों फ़ोन का कैमरा का बात करें तो OnePlus Nord phone में क्वाड रियर कैमरा दिया गया है, जो प्राइमरी सेंसर है 48 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट अपर्चर का साथ में दिया गया, और जो सेकेंडरी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट थ्री अपर्चर का साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल दिया गया, और जो थर्ड कैमरा है 5 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। और जो फोर्थ कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया है। इसमें फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट मिल जाता है, एलईडी फ्लैश भी दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro phone, इसमें भी क्वाड रियर कैमरा दिया गया है, जो प्राइमरी सेंसर है 48 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट अपर्चर का साथ में दिया गया है। और जो सेकेंडरी कैमरा है 8 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट टू अपर्चर का साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल दिया गया। और जो थर्ड कैमरा 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया। और जो फोर्थ कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। इसमें भी फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट मिल जाता है, एलईडी फ्लैश दिया गया। और ये दोनों फ़ोन का सेल्फी कैमरा का बात करें तो OnePlus Nord phone में डुअल पंच होल सेल्फी कैमरा दिया गया, जो प्राइमरी सेंसर है 32 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फाइव अपर्चर का साथ में प्राइमरी सेंसर दिया गया। और जो सेकेंडरी सेंसर है 8 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फाइव अपर्चर का साथ में अल्ट्रा वाइड एंगल दिया गया है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro phone, इसमें भी डुअल पंच होल सेल्फी कैमरा दिया गया, जो प्राइमरी सेंसर है 16 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में दिया गया। और जो सेकेंडरी कैमरा है टू मेगा पिक्सल का F two point four aperture का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। दोनों फ़ोन में डुअल पाँच होल सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और दोनों फ़ोन का सेल्फी कैमरा में कोई एलईडी फ्लैश नहीं दिया, एलईडी फ्लैश देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पे सेल्फी कैमरा पर बाजी मार लेता है OnePlus Nord फ़ोन। इसमें सेल्फी कैमरा काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाएगा और रियर कैमरा दोनों फ़ोन में ऑलमोस्ट सेम देखने को मिल जाता है। सेम रियर कैमरा दिया गया, ज़्यादा कुछ अंतर नहीं होने वाला है रियर कैमरा में। और ये दोनों फ़ोन का परफॉर्मेंस प्रोसेसर का बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन में क्वेलकम का प्रोसेसर दिया गया है, Qualcomm Snapdragon seven sixty five G octa core processor दिया गया। ये फाइव जी प्रोसेसर है, फाइव जी चिपसेट है, इसमें फाइव जी अवेलेबल सपोर्ट देखने को मिल जाता है। क्लॉक स्पीड का बात करें तो two point four gigahertz clock speed पर चलता है। और जीपीयू का बात करें तो एड्रेनो 620 जीपीयू दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो OPPO F17 Pro Phone, इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर दिया गया, MediaTek Helio P ninety five octa core processor दिया गया। इसका क्लॉक स्पीड है two point two gigahertz clock speed पर चलता है। दोनों प्रोसेसर का प्रोसेस टेक्नोलॉजी का बात करें तो Qualcomm Snapdragon seven sixty five G processor ये सेवन नैनोमीटर पर आधारित है, सेवन नैनोमीटर पर चलता है। और यहाँ पे बात करें तो MediaTek Helio P ninety five processor ये ट्वेल्व नैनोमीटर पर आधारित है, ट्वेल्व नैनोमीटर पर चलता है। दोनों फ़ोन का ओएस यूज़र इंटरफेस का बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन में Android 10 out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में ऑक्सीजन ओएस 10.5.4 दिया गया है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro Phone, इसमें भी Android 10 out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में कलर ओएस 7.2 दिया गया है। दोनों फ़ोन का वारंट का बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन तीन वारंट पे आता है, six G B RAM sixty four G B internal storage के साथ में बेस्ट वारंट आता है। और जो मिड वारंट है eight G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। और जो हायर वारंट है twelve G B RAM two fifty six G B internal storage का साथ में आता है। लेकिन इसमें मेमोरी कार्ड एक्सपेंडेबल नहीं कर सकते, मेमोरी कार्ड एक्सपेंडेबल करने का ऑप्शन नहीं दिया है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro Phone, इसमें एक ही वारंट दिया गया है, eight G B RAM one twenty G B internal storage का साथ में आता है। लेकिन इसमें मेमोरी कार्ड एक्सपेंडेबल कर सकते हैं, अलग से मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और ये दोनों फ़ोन का बैटरी का बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन में 4115 mAh का बैटरी दिया गया और फास्ट चार्जिंग का बात करें तो 30 वाट का fast charger out of the box देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro Phone, इसमें 4000 mAh का बैटरी दिया गया और फास्ट चार्जिंग का बात करें तो 30 वाट का fast charger out of the box देखने को मिल जाएगा। दोनों फ़ोन का यूएसबी कनेक्टर का बात करें तो दोनों फ़ोन में यूएसबी टाइप सी 2.0 दिया गया है, दोनों फ़ोन में टाइप सी देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का three point five M M audio jack का बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन में three point five M M audio jack नहीं दिया, इसमें टाइप सी दिया गया है। और यहाँ पे बात करें तो ओप्पो एफ सॉरी दोस्तों Oppo F seventeen Pro phone इसमें three point five M M audio jack देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का ब्लूटूथ वर्जन का बात करें तो फाइव पॉइंट ज़ीरो ब्लूटूथ वर्जन दिया गया है। दोनों फ़ोन का सिम सपोर्ट का बात करें तो OnePlus Nord phone में dual four G SIM voltage देखने को मिल जाता है और साथ में फाइव जी भी दिया गया, फाइव जी भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F seventeen Pro phone इसमें डुअल फोर जी वोल्टेज देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें फाइव जी सपोर्ट नहीं है, फाइव जी सपोर्ट नहीं दिया है। दोनों फ़ोन का सिक्योरिटी फीचर का बात करें तो दोनों फ़ोन में फेस अनलॉक देखने को मिल जाता है और दोनों फ़ोन में अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी दिया गया है, डिस्प्ले में ही फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है दोनों फ़ोन में। और ये दोनों फ़ोन का बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन का बात करें तो दोनों फ़ोन में काफ़ी अच्छा बढ़िया डिज़ाइन दिया गया है। OnePlus Nord phone में ग्लास बैक देखने को मिल जाता है और गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन बैक साइड में भी दिया गया, फ्रंट साइड में भी गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F seventeen Pro phone इसमें प्लास्टिक बैग दिया गया है। फ्रंट साइड में गोरिल्ला ग्लास थ्री प्लस का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और बैक साइड में गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन भी नहीं है और ग्लास बैक भी नहीं है, इसमें प्लास्टिक यूज़ किया गया है बैक साइड में, लेकिन ग्लासिक फिनिशिंग के साथ दिया गया है। काफ़ी अच्छा बढ़िया डिज़ाइन है दोनों फ़ोन में। तो डिज़ाइन में डिज़ाइन में यहाँ पे थोड़ा सा बेहतर रहेगा OnePlus Nord phone, क्योंकि इसमें ग्लास बैक देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन का प्राइस का बात करें तो OnePlus Nord phone का जो बेस्ट वारंटी है six G B RAM sixty four G B internal storage का साथ में आता है। इसका प्राइस है twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees पर अवेलेबल है। और इसका जो मिड वारंटी है eight G B RAM one twenty eight G B internal storage का साथ में आता है। इसका प्राइस है twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees पर अवेलेबल है। और इसका जो हायर वारंटी है twelve G B RAM two fifty six G B internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है twenty nine thousand nine hundred ninety nine rupees पर अवेलेबल है। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F seventeen Pro phone, ये फ़ोन एक ही वारंट पे आता है, eight G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में। इसका प्राइस है twenty two thousand nine hundred ninety rupees पर अवेलेबल है। दोनों फ़ोन का अवेलेबिलिटी का बात करें तो OnePlus Nord phone ये अमेजन पर अवेलेबल है। इसका सेल होने वाला है सेवन सितंबर को, इसका सेल होगा अमेजन पर। अगर परचेस करना है तो सेवन सितंबर को परचेस कर सकते हैं अमेजन से। और यहाँ पे बात करें तो Oppo F seventeen Pro phone, ये फ़ोन फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। ये प्री बुकिंग के लिए अवेलेबल है, लेकिन सेल सेल पे कब जाएगा ये ऑफिशियल डेट अभी तक आया नहीं है। तो मुझे जहाँ तक लगता है ये भी फ़ोन सेवन सितंबर को सेल के लिए अवेलेबल होगा। तो प्री बुकिंग के लिए अभी अवेलेबल है Oppo F seventeen Pro phone Flipkart पर। तो बस दोस्तों यह था कुछ specification details Oppo F seventeen Pro और OnePlus Nord phone का। आपको दोस्तों इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर लगा और कौन सा फ़ोन आप परचेस करना चाहोगे आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये दोनों फ़ोन का कंफ्यूज का बात करें तो इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेहतर है, तो यहाँ पे स्पेसिफिकेशन का बात करें तो यहाँ पे मेरे ख्याल से क्लियर विनर बन जाता है OnePlus Nord phone. इसमें काफ़ी कुछ बढ़िया दिया गया है, जैसे कि डिस्प्ले में गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है।
सेल्फी कैमरा काफ़ी बढ़िया दिया गया है, परफॉर्मेंस भी बेहतर देखने को मिल जाता है, ऑक्सीजन ओएस भी देखने को मिल जाता है इसमें, बैटरी भी थोड़ा सा बढ़िया देखने को मिल जाता है, बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है, गोरिल्ला ग्लास फाइव का प्रोटेक्शन दोनों साइड में देखने को मिल जाता है और ग्लास बैक भी दिया गया है। तो यहाँ पे बात करें तो Oppo F17 Pro Phone, तो इसमें मुझे ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं लगता इस प्राइस का हिसाब से। तो इसमें खाली एक ही चीज़ आप लोगों को अच्छा देख बढ़िया देखने को मिलेगा, वो है इसका प्राइस थोड़ा सा कम है अगर कंपेयर करें तो OnePlus Nord फ़ोन से। Oppo F17 Pro Phone 23,000 में मिल जाता है। और यहाँ पे बात करें तो OnePlus Nord फ़ोन का जो eight G B RAM one twenty G B internal storage का साथ में आता है, इसका प्राइस है ट्वेंटी एट थाउजेंड में ये फ़ोन मिल जाता है। तो five thousand rupees extra pay करना पड़ेगा अगर eight G B RAM one twenty eight G B internal storage वाला वारंट आप OnePlus Nord फ़ोन का लेना चाहते हैं तो five hundred five thousand rupees extra pay करना पड़ेगा अगर कंपेयर करें तो ओप्पो एफ फिफ्टी सॉरी दोस्तों F17 Pro Phone से। अगर यहाँ पे परचेस करोगे आप वन प्लस का जो बेस्ट वारंट है six G B RAM sixty four G B internal storage का साथ में आता है, तो इसमें आप लोगों को टू थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे आप OnePlus Nord फ़ोन का जो बेस्ट वारंट है वो वारंट आप परचेस कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा काफ़ी बढ़िया रहेगा इस प्राइस रेंज पर। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा सा बेहतर रहेगा OnePlus Nord फ़ोन अगर परचेस करना चाहो ये दोनों फ़ोन में से किसी भी एक फ़ोन को, तो मैं यहाँ पे रिक्वायरमेंट कर सकता हूँ आपको OnePlus Nord फ़ोन। ये फ़ोन थोड़ा अच्छा रहेगा, थोड़ा बेहतर रहेगा, इसमें काफ़ी कुछ बढ़िया दिया गया और इसमें फाइव जी भी अवेलेबल देखने को मिल जाता है। तो बस तो यह था कुछ स्पेसिफिकेशन डिटेल्स। आपको कौन सा फ़ोन बेहतर लगा और कौन सा फ़ोन आप परचेस करना चाहोगे आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके जाइए और हो सके तो अपना Technicalamiruddin यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड पर जब बेल आइकन आएगा उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा आप लोगों को मिलते रहेगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए ताकि वहाँ पे भी लोगों को वहाँ पे भी आप लोग ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।